दिल्ली के सीम अर्विंद केजरिवाल की मुसीबते कम होने का नाम नहीं ले रही है लेकिन इससे पार्टी को कोई फर्क नहीं पड़ता है और भगवंत मान ने अब कमान संभालते वे बड़ा एलान किया है जिसके बाद संजय सिंग ने भी उनका साथ दिया है दरसल लोक सबो चुनाव में दिल्ली में कॉंग्रिस के साथ चुनाव लड़ने वाली आम आदमी पार्टी ने अब बड़ा खेल कर दिया है हर्याना में होने वाले वधान सुबह चुनाब को लेकर आम आदमी पार्टी ने बड़ा ऐलान करते वे कॉंग्रेस को जटका दिया है क्योंकि आम आदमी पार्टी ने कह दिया है कि वो हर्याना में किसी से गठमंदन नहीं करेंगे और अकेले दम पर चुनाव लरेंगे भगवंत मान ने अपने बयान में कहा कि आज हम बड़ी घोशना कर रहे हैं आम आदमी पार्टी हर्याना में पूरी ताकत के साथ चुनाव लरेगी हर्याना के लोगों ने हम से पूछा है कि आप हर्याना में क्यों नहीं आते हैं हम हर्याना में ही बदलाव लाना चाहते हैं हर्याना के लोग बदलाव चाहते हैं पंजाब के सीम भगवंत मान के इस बयान पर संजय सिंग ने भी समर्थन दिया है और उन्होंने अपने बयान में कहा हर्याना में सभी पार्टियों ने प्रदेश को लूटने का काम किया है हर्याना में इन दिनों अपराध बढ़ रहा है हर्याना में इन दिनों फिरोती का उद्योग चल रहा है आम आदमी पार्टी से हर्याना के लोगों को उमीद है गौतलब है कि इस वक्त हर्याना में एंडिये की सरकार है पिछली बार जब एंडिये को जीत मिली थी तब मनोहर लाल खटर को सीम बनाया गया था लेकिन लोग सुबह चुनाव से ठीक पहले उन्हें पद से हटा कर नायाब सिंग सैनी को कमान सौब दी गई और खटर को करनाल से चुनाव डराया गया जहां से वो सांसत बन गया हर्याना में कुल 90 विधान सुबह सीट है एंडिये के पास 43 सीटे हैं जिसमें से 41 बीजेपी की कॉंग्रेस के पास 39 सीटे हैं जेजेपी के पास 10 सीटे हैं और एंडिये गटबंदन में जेजेपी भी शामिल थी लेकिन लोग सुबह चुनाव से पहले जेजेपी ने गटबंदन को तोड़ा है फिलाल अभी भी हर्याना में अंडिये की सरकार चल रही है नयाब सिंग सैनी मुख्यमंत्री है और उन्हीं के चेहरे पर अंडिये चुनाव लरने के लिए तैयार है देखना होगा कि बीजेपी अब की बार क्या कुछ कमाल दिखा पाती है लेकिन जिस तरीके से आम आदमी पार्टी ने बड़ा एलान किया है और दिल्ली में लोग सुबह चुनाव कॉंग्रेस के साथ लरने के बावत जूद पंजाब और हर्याना में अकेले विदान सुबह चुनाव लरने का एलान किया है उसके बार बेहुदे दिल्चस्प चुनाव होने वाला है देखना होगा कि सत्ता में कौन आता है और इस खबर पर आप अपनी राय कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो को शेर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद